So hi everyone, welcome back. This is Ashwin Jaiswal and we are now going to learn chapter number 18 of our ISC Commerce, which is Chambers of Commerce and Industries. ठीक है, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, एकदम आसान सा चैप्टर है और आपको बहुत जल्दी शॉर्ट पीरियड में ये कवर हो जाएगा। स्पेशली अगर आप एग्जाम से एक रात पहले देख रहे हैं तो it's going to help you a lot. ठीक है, सबसे पहले थोड़ा कॉन्सेप्ट समझते हैं, chamber of commerce क्या है, मतलब बेसिकली क्या देखने वाले हैं इसमें। एक थोड़ा let us take an understanding of this. तो देखो, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कुछ स्टूडेंट यूनियन के लोग हैं। ठीक है, अब स्टूडेंट यूनियन क्या होता है, देखो आप लोग अभी तो स्कूल लेवल पे हैं, ठीक है, अभी जस्ट टेन पास किए हैं आप लोग, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हैं। अभी क्या होगा ना, ट्वेल्थ के बाद आप लोग कॉलेज में जाएंगे और कॉलेज में आपको मिलेंगे students union. Now what is students union? Basically students का एक ग्रुप है और स्टूडेंट्स को कोई भी तकलीफ होता है ना, स्टूडेंट को कोई भी दुख होता है, कोई भी प्रॉब्लम्स अगर होते हैं तो ये यूनियन वाले स्टूडेंट्स के बिहाफ में आवाज उठाते हैं। अगर स्टूडेंट्स को कोई परेशानी हो रही है तो वो स्टूडेंट यूनियन वाले on behalf of the students ये लोग आवाज उठाने का काम करेंगे। ऐसे लोग आपको मिलेंगे कॉलेज में। ठीक है, when I was also in the college तो I also got got student union, I got to see the student union. और uh, कभी-कभी मतलब आपको बहुत फ़ायदा भी होता है इनसे, जैसे कि यूनियन वाले आके आपके क्लास में अनाउंसमेंट, हमारे क्लास में हुआ था ऐसा when I was in college first year, तो यूनियन के लड़के लोग आए क्लास में और हमें, हम सब स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर के थे, तो हम सबको उन लोगों ने कहा कि अगर आपको कोई भी टीचर बगल में खड़ा है एंड दे वर सेइंग कि अगर आपको किसी भी टीचर से कोई भी प्रॉब्लम हो, टीचर अगर आपको नहीं समझा रहा है अच्छे से, टीचर अगर आपको परेशान कर रहा है, तो आप आगे हमें बोलिए, हम लोग आपके बिहाफ पे लड़ेंगे। ठीक है, और वो टीचर बेचारा बगल में ही खड़ा रह गया। तो स्टूडेंट यूनियन क्या है? Basically student union on behalf of the student काम करने के लिए एक ग्रुप है। ठीक है, एक ग्रुप है। सिमिलरली अब देखो इसी लाइन पे ऐसे हर किसी का ग्रुप होता है। ठीक है, ऑटो वालों का भी ग्रुप होता है, ऑटो यूनियन, बस वालों का भी ग्रुप होता है, ट्रांसपोर्ट यूनियन वगैरह ये सब होते हैं। तो यूनियन बेसिकली क्यों बनाया जाता है, एक ग्रुप क्यों बनाया जाता है? सो that साथ में आगे बढ़ पाए। अगर कोई पीछे रह जा रहा है, को, कोई किसी को डिफिकल्टी हो रही है, तो सब साथ में आगे बढ़ सके, इसलिए ग्रुप बनाया जाता है। ठीक है, एंड ग्रुप का power is obviously more than an individual. तो अभी देखो इसी थीम को रखते हुए CHAMBERS of COMMERCE बनाया गया हमारे कंट्री में, chambers of commerce and industry. क्या होगा इसमें? बेसिकली ग्रुप होगा। अब हम लोग बिजनेस के बारे में पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे बिजनेसमैन का ग्रुप होगा, बिजनेस वुमेन का ग्रुप होगा, and they will be forming groups so that आपस में कोऑपरेट करके आगे बढ़ पाए, मतलब इंडिविजुअली ना आगे बढ़े, साथ में आगे बढ़े, एक दूसरे का हेल्प लेके आगे बढ़े। कोई अगर पीछे रह जा रहा है तो उसको सामने लाने के पॉसिबिलिटीज यहाँ पे ढूंढी जाए, तो उसके लिए बनाया जाता है chambers of commerce and trade associations भी बनते हैं। अभी chambers of commerce and trade association में क्या डिफरेंस है थोड़ी देर बाद देखेंगे, बट I hope आपको बेसिकली थीम समझ में आ गया होगा इस चैप्टर का कि ये चैप्टर किस पर्पज से बनाया गया, ये ये जो CHAMBERS of COMMERCE है ये किस पर्पज से बनाए जाते हैं। ये बनाए जाते हैं कलेक्टिवली आगे बढ़ने के लिए। ठीक है, तो एक बार ये देख लेना एंड स्टूडेंट यूनियन वाला वो जस्ट एक थीम समझाने के लिए एग्जाम्पल था। आइए CHAMBERS OF COMMERCE का अब थोड़ा डेप्थ में हम लोग मीनिंग देख लेते हैं। सो बाय द वे, दो जो ये स्लाइड्स आपको दिख रहा है, इस स्लाइड्स को शेयर कर दिया गया है मेरे टेलीग्राम ग्रुप में, टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का नाम है Ashwin's Commerce World, तो आप वहाँ से जाके ये स्लाइड्स डाउनलोड कर सकते हैं। ये प्रॉपर नोट्स है जिसको आप पढ़कर एग्जाम दे सकते हैं। This is made from your book only, ठीक है। तो आप इसका फ़ायदा उठाइए एंड, uh, नोट्स आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे। चैनल का लिंक नीचे भी दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में भी, बट डिस्क्रिप्शन से अगर ना खुले तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे जाके Ashwin's Commerce World सर्च करना, आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है। अ, आइए chamber of commerce का मतलब समझते हैं। तो CHAMBERS OF COMMERCE क्या है? ये एक वॉलंटरी एसोसिएशन है, मतलब कंपलसरी नहीं है कि हर किसी को ज्वाइन करना, ऐसा कंपलसरी नहीं है। इट्स अ वॉलंटरी एसोसिएशन, आपने ज्वाइन करना है करो, नहीं करना मत करो, ठीक है। और हाँ, इसमें किसी भी ट्रेड से जुड़े हुए लोग आ सकते हैं, मतलब इसमें ट्रेड और प्रोफेशन से भी जुड़े हुए लोग आ सकते हैं, ठीक है। मतलब कोई हो सकता है होलसेलर हो, वो इसका मेंबर बन सकता है, किसी भी चीज़ का होलसेलर, ठीक है। कोई हो सकता है रिटेलर हो, वो इसका मेंबर बन सकता है। कोई मैन्युफैक्चरर इसका मेंबर बन सकते हैं। Professionals like lawyers, chartered accountants, वो भी इसके मेंबर्स बन सकते हैं, ठीक है। ऐसा लिखा है ना, प्रोफेशनल, यहाँ लिखा है ना ये वाला लाइन में, इवन प्रोफेशनल्स, ठीक है, जो लोग बिजनेस नहीं कर रहे, प्रोफेशन में है, चार्टर्ड अकाउंटेंट जैसे लोग, वो भी इसके मेंबर्स बन सकते हैं, ठीक है। और क्यों मेंबर क्यों बनना है? मेंबर बन के क्या होगा? मेंबर बन के ये होगा कि सब एक दूसरे के भलाई के लिए वहां काम करेंगे। तो मार्केट में आप अकेले नहीं हो, एक टीम बन के आगे बढ़ो, ठीक है। लाइक आपको अगर हेल्प चाहिए तो वहां पे सीए लोग भी होंगे, वहां पे लॉयर लोग भी होंगे, वहां पे होलसेलर भी होगा, वहां रिटेलर भी होगा, वहां मार्केट के इंडस्ट्री के बड़े-बड़े लोग होंगे। तो एक ऐसा कम्युनिटी बन जाएगा जहां पे आप मिलजुल करके आगे बढ़ने का काम कर सकते हैं, ठीक है। And it is a non profit making organisation, यानी कि, अ, ये लोग कोई प्रॉफिट बनाने के लिए काम नहीं, मतलब ये ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट बनाने के लिए काम नहीं करता, ये ऑर्गेनाइजेशन का काम है मेंबर्स का हेल्प करना। एक टाइप से वो कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला चैप्टर पढ़े थे ना हम लोग, तो सर्विस मोटिव था, वैसे ही इनका भी वैसा ही कुछ मोटिव है, ठीक है। ओके, CHAMBERS OF COMMERCE और trade association में क्या डिफरेंस है? देखो, chamber of commerce ना जनरल है, कोई भी इसका मेंबर बन सकता है, ठीक है, anyone can become a member. But trade association में only if you belong to that trade तो ही आप मेंबर बन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, शुगर का बिजनेस है, शुगर मिल्स का बिजनेस है, तो शुगर मिल्स के बिजनेस के trade association में कौन ज्वाइन कर सकता है? Only those businesses which are involve in the sugar manufacturing, ठीक है। अगर कपड़ों का बिजनेस है, टेक्सटाइल बिजनेस है, टेक्सटाइल कपड़ों का बिजनेस है, तो टेक्सटाइल के trade association में कौन ज्वाइन कर सकता है? ओनली those traders जो कि टेक्सटाइल का काम करते हैं, कपड़ों का काम करते हैं, ठीक है। सो trade association में ना अगर आप वो ट्रेड कर रहे हैं तो ही ज्वाइन कर पाओगे। बट chamber of commerce में क्या है, एनी ट्रेड आप करो आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए कुछ डिफरेंस देख लेते हैं। तो पहला डिफरेंस यही बोल रहा है कि trade association में ना आपको सेम इंडस्ट्री को बिलोंग करना पड़ेगा। लाइक कपड़ों का अगर इंडस्ट्री में आप है तो उसी के trade association में जा सकते हैं, आप आयरन एंड स्टील वाले में नहीं जा पाएंगे, ठीक है। और but chamber of commerce general है, कोई भी ट्रेड कर रहे हो, मतलब आपका कपड़े का बिजनेस है, किसी और का चीनी का बिजनेस है, किसी और का ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस है, सब उसके मेंबर बन सकते हैं। तो ये जनरल है, chamber of commerce जनरल है। नेचर ऑफ द फर्म्स, देखो chamber of commerce में सब अलग अलग फील्ड के होते हैं, ठीक है, और ट्रेड एसोसिएशंस में सारे लोग कॉम्पिटिटर्स होते हैं, बिकॉज सभी तो एक ही इंडस्ट्री से है ना। तो trade association में all of them are competitors. Representation, जो chamber of commerce है वो जनरल बिजनेस क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो एक कोई पर्टिकुलर बिजनेस को रिप्रेजेंट नहीं करता। बट trade association जो है वो एक पर्टिकुलर बिजनेस को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। लाइक टेक्सटाइल बिजनेस का अगर trade association है तो वो सिर्फ कपड़ों के बिजनेस को रिप्रेजेंट करेगा। शुगर बिजनेस का अगर trade association है तो वो सिर्फ शुगर बिजनेस को रिप्रेजेंट करेगा। फिर आता है स्ट्रक्चर। तो जो ट्रेड एसोसिएशंस होते हैं वो same trade but different region से लोग आते हैं, ठीक है। ट्रेड सेम होना चाहिए, रीजन अलग अलग हो सकता है। बट chamber of commerce जो है वो एक पर्टिकुलर रीजन में होता है और ट्रेड अलग अलग होते हैं उसमें, ठीक है। एंड नाम chamber of commerce से आपको एक्चुअली में पता नहीं चलेगा कि उसमें कौन कौन से फील्ड के लोग हैं, बट trade association के आपके नाम से ही पता चल जाएगा कि कौन सा टाइप का वो ट्रेड हो रहा है। जैसे यहाँ पे आप देखोगे नेम में ही लिखा हुआ है इंडियन शुगर मिल्स एसोसिएशन। तो इंडियन शुगर मिल से आप क्या समझते हैं? यही समझते हो ना, शुगर बिजनेस करने वालों का एसोसिएशन है, ठीक है। इंडियन टेक्सटाइल एसोसिएशन तो क्या समझोगे? यही समझोगे ना, कपड़ों कपड़े के बिजनेस करने वालों का एसोसिएशन है। But Bengal chamber of commerce, इससे क्या समझ में आएगा? इससे थोड़ी समझ में आएगा कि बिजनेस क्या है, इससे बस यही समझ में आएगा कि बंगाल के बिजनेस के ग्रुप है ये, ठीक है। So this is the difference between chamber of commerce and trade association. अगर आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। और इस चैनल में आपको आईसीएसई से, आईएससी बोर्ड से रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट्स मिलेंगे कॉमर्स बैकग्राउंड के। Make sure you have subscribe to this channel and अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा if you are finding it helpful, ठीक है।
अगले पार्ट पे हम लोग आते हैं and this part is types of chambers of commerce. ठीक है, अपना अटेंशन लेवल ऊपर रखना, थोड़ा थ्योरेटिकल चैप्टर अभी होने वाला है, ठीक है, और इसमें ज़्यादा कुछ ना तो एग्जाम्पल्स है ना तो ज़्यादा कुछ कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है, कॉन्सेप्ट वगैरह कुछ नहीं है, ये प्योर एकदम एग्जाम इंफॉर्मेशन है, these are purely information, no concept. ठीक है, कॉन्सेप्ट एक होता है ना, थोड़ा समझाना पड़ता है, ये एकदम प्योरली इंफॉर्मेशन बेस्ड टॉपिक है। Types of chambers of commerce, कितने types of chambers of commerce होते हैं? एक होता है लोकल रीजनल लेवल पे, जैसे आप देखोगे एग्जांपल में दिया बॉम्बे chamber of commerce, तो बॉम्बे chamber of commerce सिर्फ बॉम्बे के जो बिजनेसेस होंगे वो उसके मेंबर बन सकते हैं। ये chamber of commerce उन बिजनेसेस को हेल्प करेगा आगे बढ़ने के लिए, उनको फाइनेंशियली हेल्प करेगा, उनको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, उन, उनके, uh, उनको लीगल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। तो बेसिकली अपने मेंबर्स को ये लोग यही सब हेल्प करते हैं। ठीक है, आगे जाके हम लोग देखेंगे अपने मेंबर्स को ये लोग क्या क्या हेल्प करते हैं। फाइनेंशियल हेल्प कर देंगे, उनको एजुकेशन वाइज हेल्प कर देंगे, उनको कुछ चीज़ें सिखा देंगे, उनको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे, उनको लीगल सपोर्ट दे देंगे। तो बेसिकली ये सब काम है और ये सिर्फ एक पर्टिकुलर रीजन में होगा। जैसे ये बॉम्बे chamber of commerce है तो नाम से समझ में आ रहा है, कैलकाटा में तो ये लोग काम करेंगे नहीं, ये लोग सिर्फ बॉम्बे के बिजनेस के, के लिए काम करेंगे। ये हो गया रीजनल। अच्छा, एक हो जाता है नेशनल लेवल पे, जैसे आप देखोगे एग्जांपल दिया हुआ अमेरिकन chamber of commerce, ठीक है, तो पूरे अमेरिका के जो बिजनेसेस है वो इसके पार्ट बन सकते हैं। हेल्प वही सब मिलेगा, एजुकेशन में हेल्प मिलेगा, फाइनेंशियल हेल्प मिलेगा, एजुकेशन मतलब बिजनेस एजुकेशन, ठीक है, फाइनेंशियल हेल्प मिलेगा, लीगल सपोर्ट मिलेगा, टेक्निकल हेल्प मिलेगा, ठीक है, तो पार्टनरशिप्स हो जाएंगे, तो ये सब टाइप के हेल्प मिलेंगे और ये पूरे नेशन लेवल पे होगा। और एक हो जाता है नेशन से भी बाहर इंटरनेशनल लेवल, तो ये जो है ना इंटरनेशनल chamber of commerce, तो यहाँ पे आप देखोगे it consist members from more than 60 countries, और इंडिया भी इसका एक मेंबर है, ठीक है, ये 60 से ज्यादा देश इसके मेंबर है, जिसमें इंडिया भी इसका मेंबर है। और फोकस वही है, ठीक है, काम वही है, बस थोड़ा लार्ज लेवल पे हो रहा है, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। अब हम लोग देख लेते हैं chamber of commerce का बेसिकली एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब क्यों बनाया गया है, ठीक है, what is the main role. तो पहला है to protect the interest of the business community, मतलब बिजनेसेस को बचा के रखना, ये इनका पहला ऑब्जेक्टिव है कि जो भी मेंबर्स रहेंगे उनको ख़त्म ना होने देंगे, उनको हमेशा सपोर्ट करेंगे, ख़राब से ख़राब टाइम में भी बचा के रखेंगे, ठीक है। फिर आता है एक सेंस ऑफ कोऑपरेशन। देखो उसमें तरह तरह के लोग होंगे, उसमें होलसेलर्स होंगे, रिटेलर्स होंगे, अलग अलग फील्ड के बिजनेसमैन होंगे, प्रोफेशनल्स होंगे, नॉन प्रोफेशनल्स होंगे, तरह तरह के लोग होंगे और सब में एक कोऑपरेशन का सेंस बनेगा, सब मिल करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है, एक दूसरे से ही बिजनेस मिल जाता है वहां पे तो। ओके, इंफॉर्मेशन, जो भी ज़रूरी इंफॉर्मेशन होगा वो सब प्रोवाइड किया जाएगा। जैसे सरकार ने टैक्स के लॉ में क्या बदलाव किया तो वो आपको अलग से फाइंड करने का ज़रूरत नहीं, यही लोग आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। मार्केट में क्या लेटेस्ट लॉ आया है, मार्केट में क्या लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आया है, मार्केट में क्या लेटेस्ट सरकार के नियम आ रहे हैं, सब आपको बता दिया जाएगा, अपने मेंबर्स को बताते हैं ये लोग, ठीक है। एडवाइस करते हैं गवर्नमेंट को भी, because they are in constant touch with the grass root level businesses, तो ये लोग सरकार को भी जाके एडवाइस करते हैं बिजनेस रिलेटेड मैटर्स में, ठीक है। और सिर्फ एडवाइस ही नहीं करते, कंसल्ट भी करते हैं। देखो एडवाइस करना मतलब सिर्फ ज्ञान देना, और कंसल्ट करना मतलब दोनों तरफ से बात, सरकार भी कुछ बात बोलेगी और ये लोग भी कुछ बात बोलेंगे, अगेन बिजनेस रिलेटेड मैटर्स पे, ठीक है। पाँच से ज़्यादा पॉइंट आता नहीं है COMMERCE के पेपर में, हाईएस्ट जो है दैट इज फाइव मार्क्स, तो आप फाइव पॉइंट्स कर लो, दैट्स मोर देन सफिशिएंट, ठीक है। अब हम लोग आते हैं functions, functions of chambers of commerce. Objective क्या था? ऑब्जेक्टिव मतलब इनका एम क्या है, टारगेट क्या है, ठीक है। और फंक्शंस मतलब ये लोग काम क्या क्या करते हैं, थोड़ा बहुत सिमिलर ही मिलेगा, लेकिन ये बेसिकली एक्शन बेस्ड है और वो गोल ओरिएंटेड है, मतलब गोल्स क्या था और यहाँ पे एक्शन क्या क्या लेते हैं। तो एक तो रिसर्च वगैरह करेंगे ये लोग अपने मेंबर्स के लिए, रिसर्च करके मेंबर्स को देंगे कि देखो कौन सा बिजनेस है जो ग्रो कर रहा है, कौन सा बिजनेस है जो डिक्लाइन कर रहा है, ठीक है। तो मेंबर्स इस इंफॉर्मेशन को यूज करके स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, ठीक है। As I told you before also, technical support, legal support, ऐसा सपोर्ट देते हैं अपने मेंबर्स को, सो that uh, वो अपने बिजनेस को फ्रीली कर सके, मतलब विदाउट एनी हेडेक। उनको पता है कि चलो chamber of commerce वाले हैं हमारे साथ सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। बुक्स वगैरह, मैगजीन्स वगैरह पब्लिश करते रहते हैं, उसमें यूजफुल बिजनेस इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड किए जाते हैं अपने मेंबर्स को। सो, जिसके पास इंफॉर्मेशन है वही आगे जाएगा, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलेगा, ये लोग दे देते हैं बुक्स के थ्रू, वीकली मैगजीन्स के थ्रू, जर्नल्स के थ्रू ये लोग इंफॉर्मेशन देते हैं। उनका एडुकेशन एंड ट्रेनिंग, एडुकेशन भी मतलब business related education. For example business कर रहे हो तो अकाउंट्स का नॉलेज होना चाहिए, बट अकाउंट्स का अगर नॉलेज नहीं है तो ये आपको बेसिक अकाउंटिंग सिखा देंगे, ये आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर चलाना सिखा देंगे। सो एक सपोर्ट मिल जाता है, वो वाला भी सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। एंड ये लोग समय समय पे ट्रेड फेयर्स, एग्जीबिशन वगैरह करते हैं। वहां पे क्या है ना कि जो मेंबर्स है उनको एक मौका मिल जाता है अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करने का, ठीक है। वो जो होता है ना एग्जीबिशंस वगैरह, वहाँ पे क्या नॉर्मली आप कोई एग्जीबिशन में जाएंगे, कोई फेयर वगैरह में जाएंगे तो वहाँ पे फूड आइटम्स लगा रहते हैं, बट ट्रेड फेयर में जाओगे ना तो वहाँ अलग अलग ट्रेड से जुड़े हुए लोग अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले में लगाते हैं, तो आपको एक बहुत अच्छा मार्केट मिल जाता है वहाँ पे, बिकॉज जो लोग आ रहे हैं बिजनेस रिलेटेड लोग आ रहे हैं and they get a good opportunity to display their products. तो एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाता है अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करने के लिए। तो ये सब काम है chamber of commerce का, ये सब काम है। पिछला जो टॉपिक था वो उनका गोल्स था, ये इनका काम है, ये इनका एक्शन है, ठीक है।
अब हम लोग चैप्टर के एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन पे जा रहे हैं कि chamber of commerce का बिजनेस को क्या फ़ायदा मिलेगा और गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो because of chambers of commerce, तो देख लेते हैं। पहला है कि बिजनेसमैन को फ्री ऑफ कॉस्ट इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। आप मेंबर हो, मेंबर्स को जो भी फैसिलिटीज़ मिलते हैं या तो बहुत कम कॉस्ट में या तो फ्री ऑफ कॉस्ट में इंफॉर्मेशन मिल जाते हैं, ठीक है। दूसरा है कि आप अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सकते हो इन लोगों का जो सजेशंस, इन लोगों का जो एडवाइस आएगा, ठीक है। ये टाइम टू टाइम आपको कुछ एडवाइसेस वगैरह देते रहते हैं, तो इनके एडवाइसेस को लेकर आप आगे बढ़ सकते हैं। मतलब अकेला बिजनेस करोगे तो थोड़ा पीछे रह सकते हो, बट जब पूरे कम्युनिटी साथ में है आपके तो आगे बढ़ना ज़्यादा ईजी हो जाता है, ठीक है। ये मार्केट आपको क्रिएट करके देगा। आपने थोड़ी देर पहले वो देखा था ना एग्जाम्पल, वो फेयर्स लगाएंगे, एग्जीबिशंस लगाएंगे, तो क्या है कि आपको एक क्राउड दिला देंगे, because businessman के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग is कि कस्टमर्स कहाँ पे है। तो ये कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए एग्जीबिशंस लगाते हैं एंड वहाँ पे जाके आप अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले कर सकते हो, तो आपको एक बना बनाया मार्केट मिल जाएगा, ठीक है। ये एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना देते हैं, कॉमन फोरम बना देते हैं जहाँ पे आप अपने मैटर्स को रख सकते हैं। आप किसी तरीके का प्रॉब्लम्स है, किसी तरीके का डिस्प्यूट है, तो उसको जाके वहाँ पे सॉल्व कर सकते हो। तो एक कॉमन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सारे लोग हैं, वहाँ पे बिजनेस रिलेटेड लोग हैं, तो एक जगह मिल गई। एक जैसे वो होता है ना सोशल मीडिया फॉर एग्जांपल, तो क्या है वो एक प्लेटफॉर्म ही है जहाँ पे लोग अपने व्यूज़ को रखते हैं। तो वैसे ही ये भी एक प्लेटफॉर्म है, बट ये सिर्फ बिजनेस वालों के लिए प्लेटफॉर्म है। तो आपका इन्फॉर्मेशन ना इन जनरल नहीं जा रहा, आपका इन्फॉर्मेशन एक कम्युनिटी में जा रहा है, बिजनेस कम्युनिटी में जा रहा है। एंड then जो भी डिस्प्यूट वगैरह है, अगर आपको किसी से कोई दिक्कत है तो ऐसे मैटर्स को भी वहां पे रिजॉल्व किया जा सकता है। तो उसके लिए भी मतलब बेसिकली बिजनेसेस के लिए ये बहुत फायदे वाला चीज़ है। आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी है और आपको अपने डिसएडवांटेजेस को कम करने के भी चांसेस है। So these are some of the advantages, important topic है, ठीक है। सरकार को क्या फ़ायदा मिलता है? सरकार को ये फ़ायदा मिलता है कि on behalf of the government ये लोग सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन इशू करते हैं। अब सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन क्या है, ये हम लोग जब फॉरेन ट्रेड का चैप्टर पढ़ेंगे ना, तो फॉरेन ट्रेड के चैप्टर में डॉक्यूमेंट्स वाला जब पोर्शन करेंगे, there we will learn about certificate of origin, ठीक है। एक्सपोर्ट करने टाइम हमें देना पड़ता है, इंपोर्ट करने टाइम दूसरे देश से लगता है, तो सरकार के बदले वो सर्टिफिकेट ये लोग इशू करते हैं। तो सरकार का एक तरीके से लोड कम हो जाता है। They will issue certificate of origin. What is exactly that certificate वो उस चैप्टर में देखेंगे, बिकॉज अदरवाइज टॉपिक से ड्रिफ्ट हो जाएगा बहुत। तो that we will look in the next chapter. But अभी के लिए इतना समझ लो, फॉरेन ट्रेड में ये लगता है, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन लगता है और वो ये लोग इशू कर देते हैं।
फिर वैल्यूएबल सजेशंस देते हैं बिजनेस रिलेटेड मैटर में, सरकार को सजेशंस ये लोग देते हैं, ठीक है। असिस्ट भी करते हैं सरकार को ये लोग बजट प्रिपेयर करने में, जो बजट हमारे देश में आता है ना फेब के मंथ में, तो जो फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट करते हैं पूरे देश के सामने बजट, तो बजट में क्या-क्या पॉइंट्स होना चाहिए उससे रिलेटेड सजेशंस भी ये लोग देते हैं कि सरकार ने कहाँ-कहाँ पे पैसा खर्च करना चाहिए, सरकार ने कहाँ-कहाँ से पैसे कमाने चाहिए, तो ऐसे मैटर्स पे ये लोग सजेशन भी देते हैं सरकार को। असिस्टेंस देते हैं इन सॉल्विंग जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है देश में, अनएम्प्लॉयमेंट, इलिटरेसी, पॉवर्टी, ऐसे बहुत सारे जो देश में तकलीफें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उसको कैसे सॉल्व किया जाए, उनको सॉल्व करने का भी ये लोग असिस्टेंस देते हैं, ठीक है। एंड लास्टली हम लोग आ रहे हैं कि देश में कैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जाए, कैसे एक्सपोर्ट्स बढ़ाया जाए, कैसे इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ को बढ़ाया जाए, उससे रिलेटेड भी ये लोग सरकार को, मतलब बेसिकली सरकार को बिजनेस रिलेटेड मैटर्स में ये लोग काफ़ी हेल्प करते हैं। अगर आप पूरा थीम देखें तो बिजनेस रिलेटेड मैटर में काफ़ी एडवाइस जैसा काम ये लोग करते हैं, ठीक है। आई होप कि आपको चैप्टर समझ में आ रहा है। अगर यहाँ तक समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छा बात है। इसके आगे का जो चैप्टर है वो एक तरीके से सिलेबस में है नहीं, but I have just taken few points so that, uh, आपका ये पोर्शन निकल जाए। देखो अभी आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है chamber of commerce in India, regional basis पे या नेशनल लेवल पे, तो इसका बस आपको नाम याद करना है। और भी एग्जाम्पल्स है आपके बुक में, बट आप दो दो करके नाम याद कर लो बिकॉज ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। और ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि इसको हम बैठ के समझाएंगे, ठीक है। दीज आर जस्ट नेम्स, तो नाम है, इसमें समझाने का कुछ नहीं है, आप बस नाम याद कर लो। हाँ, फुल फॉर्म के साथ इनको याद कर लेना, ये जो नीचे में तीन दे रखे हैं ना नेशनल लेवल वाले, इनको फुल फॉर्म के साथ याद कर लेना, ठीक है। आगे का जो कॉन्सेप्ट है वो सिलेबस में नहीं बोला गया है, but I have just taken two two points each. जैसे <clears throat> फिक्की है for example, the federation of Indian chamber of commerce and industry, इसका एक तो फुल फॉर्म आप याद करना, फिक्की का फुल फॉर्म क्या होता है, एंड फिक्की के दो एडवांट, दो फंक्शंस एंड दो ऑब्जेक्टिव्स याद कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे सिलेबस में नहीं है, कुछ कुछ स्कूल्स में हो सकता है करवाएगा भी नहीं, but there are certain school जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में सिलेबस नहीं फॉलो करते, तो उनके लिए दो दो पॉइंट कर लेना, यहाँ पे तीन तीन पॉइंट करके आई हैव गिवन, दो दो पॉइंट कर लेना। अच्छा देखो यहाँ पे कुछ अलग नहीं है, ऐसा कुछ अलग नहीं है, because these are chamber of commerce. हमने chamber of commerce का ऑब्जेक्टिव कर रखा है, हमने chamber of commerce का फंक्शंस कर रखा है, तो वही सब यहाँ पे है, वही वो बुक छापेंगे, वही इंफॉर्मेशन देंगे, वही legal support, technical support, financial support, education and training, वही सब पॉइंट्स यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ऐसा कुछ अलग नहीं है। देखो promote healthy interface between business and the government, तो ऐसे ऐसे पॉइंट्स ही हमने पहले भी किए हैं, ऐसे ऐसे पॉइंट्स ही यहाँ पे भी है। सिलेबस में ये अलग से नहीं है, बट दो दो पॉइंट करके पार कर लो इसको एक बार के लिए, ठीक है। तो ये फिक्की का हो गया। फिर सी आई आई, उसका भी ऑब्जेक्टिव्स एंड फीचर्स यहाँ पे दे रखा है, दो दो पॉइंट करके इसको भी कर लेना, ठीक है। यहाँ पे कुछ अलग से समझाने का नहीं है, there is no concept, so मतलब I will be just reading it out, no point, ठीक है, उसमें कोई पॉइंट नहीं है। और ए आई ओ ई, Indian Organisation of Employees, All India Organisation of Employees, इसके तीन ऑब्जेक्टिव्स आपके बुक में दिए हुए थे, ये एक बार देख लेना, ठीक है। कुछ अलग नहीं है इसमें, कुछ नया नहीं है। These are not concepts, these are purely informations, एक बार इसको देख लेना। With this the chapter is over. In fact the full domestic trade वाला सेक्शन इज ओवर। अब हमारा एक बचा इंटरनेशनल ट्रेड एंड एक इंश्योरेंस वाला पोर्शन बचा। So we are left with 6 more chapters, ठीक है। आई होप आपका वो भी जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो thank you so much for watching this. We will meet very soon with, uh, chapter number 19.